दोस्तो अभी लोकडाउन खुलने वाला है और कुछ लोग तो पहले से ही निकल पड़े हैं रास्तो पर अपने कार, बाइक और इसकुटी पर पर क्या आप जानते हैं कि इतने दिन जो कार, बाइक या इसकुटी जो परे हुए थे उनके अंदर किस जनबर ने अपना घर बना लिया है नहीं तो ये देखिए क्या आपको अंदाजा भी है कि साप लोग डाउन में क्या कर रहे हैं थोड़ा साबधान होने का बक्त आ गया है क्यूंकि अब साप भी गुसने लगे हैं कार के अंदर, इसकुटी के अंदर, बाइक के अंदर तो आज का वीडियो होने वाला है लोगडाउन में सापो का आतंक आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आखिर तक देखे क्यूंकि आपके सलामती के लिए ये वीडियो काम आने वाला है उससे पहले हमारे चैनल मिस्टर भर्गप वान्टो ठी को सब्सक्राइब करे या फिर जब भी हमारा वीडियो देखना चाहे यूट्यूब पर मिस्टर भर्गप वान्टो ठी सर्च करे याद रखे मिस्टर भर्गप वान्टो ठी मैं हूँ भर्गप और चैनल का नाम है मिस सनों को देखने आ रहे हैं ऐसे में फिल हाल ये लोकडाउन का दोर जंगली पसूओं के लिए पार्टी टाइम से कम नहीं है माहोल में सांती हो तो जंगली पसू खुस होते हैं जंगली पसू जो सहर के सोर सरावे के कारण दूर कहीं सांती की तलास में चले गए थे वे बापस सहर में देखे जा रहे हैं वे अपने इलाके से बाहर च्वच्छंद घुम रहे हैं लोकडाउन ने सहरी माहल को बिलकूल सांत कर दिया है, और ऐसे में सापों को भी आजादी मिल गई है, और सहर सपाते के लिए सहर की सरकों पर मस्ती से घुम रहे हैं. लेकिन लोगडाउन में भी लोग गारिया चलाके इनको डिस्टर्ब करे हैं क्योंकि रास्ता पार करने में सापों को काफी समय लगता है और सापों का सरीर भी लंबा होने से उन पर और भी खत्रा मंदराता रहता है तो इस साप ने काफी ताइम सोच बिचार करने के बाद आखिर रास्ता पार कर ही लिया उधर एक दूसरा बड़ा साप देखा गया रास्ता पार करते हुए सायद इस साप को रास्ता पार करके लोगों के घरों तक पहुंशना है पर इसे भी बहुत time लग रहा है रास्ता पार करने में लोकडाउन में भी लोग गारिया चलाके इसको disturb कर रहे हैं जेसे तेसे इस साप ने भी आखिर रास्ता पार कर ही लिया इसलिए कुछ साप रात को निकलने का फेसला किया फिर भी एक ना एक इंसान पहुची गया केमरा के साथ लोकडाउन में भी तुम लोग घर में नहीं रह सकते हो क्या ऐसा इस साप ने कहा है सायद उधर जिस बड़ा साप ने रास्ता पार कर लिया था उसने आखिर एक घर को अपना निशाना बनाया है दरबाजा बंध पाकर इसने घर के मालिक के कार में घुसने का फैसला किया उस साप को लगा होगा की अब लोकडाउन में कहां लोग कार चलाएंगे पर हम है तो इंसान कहां लोकडाउन का पालन पुरी तरह से करने वाले हैं तो कार स्टार्ट करते ही मालूम चल गया कि कार के बोनेट के अंदर एक साप है तो दोस्तो सापधान अब सापों ने भी लोगों के कार को अपना घर मना लिया है ये साप जंगल का सबसे खटरनाक जनबरों में से है जो इंसानों के लिए खटरा बन गये हैं कुछ साप कार के ऐसे जगाहों पे घुच जाते हैं कि आसानी से दिखाई नहीं देता है और कुछ साप अगर कार के बिलकुल अंदर चुपा हो तो वो तो और भी जानलेवा हो सकता है तो अगली बार अगर आप आपके कार के पास तेई दिनों के बाद जा रहे हैं तो थोड़ा साबधन रहेगा सिर्फ कार ही नहीं अगर आपका इसकुती है तो भी होसियार अगर हमारी बातों पे विश्वास नहीं हो रहा है तो ये देख लीजिए इसकूती के हैंडल बर में देखिए कितना कटानाक सांप आराम से घुसा हुआ था एक बार कलपना कीजिए कि अगर आप इसकूती चला रहे हो और तभी एक सांप ऐसे निकल जाए तो क्या होगा इसकूती के इंस्ट्रूमेन क्लस्टर और हेडलाइट के बीच में काफी खुला हुआ जगा होता है जहां सांप आराम से रह सकता है साथ ही कुछ लोग पता नहीं क्यूं रियर भीउ मिरोर को खोल के रखते हैं जिस वज़े से वहां एक छेट बन जाता है और वहीं से साप इसकूती के अंदर चले जाते हैं तो अगली बार अगर अपने स्कूटी या स्कूतर के पास कई दिनों के बाद जा रहे हैं तो थोड़ा साबधन रहेगा सिर्फ स्कूती या स्कूतर ही नहीं अगर आपका मुटर सैकल या बाइक है तो भी होशियार आजकल sports bike के instrument cluster और headlight के बीच में भी काफी खुला जगा होता है जहां साप आराम से रह सकता है जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं पर किसी मामूली सी bike में भी कोई बड़ा साप भी घुश सकता है जो इस वीडियो ने साबित कर दिया है तो अगली बार अगर आप अपने motorcycle या bike के पास कई दिनों के बाद जा रहे हैं तो थोड़ा साबधान रहेगा आजकल बहुत से साप गाउं या सहर में घुसाए हैं जो लोगों के car, bike या स्कूटी के अंदर हो सकते हैं जो इनसान पर हमला कर सकते हैं इसलिए दोस्तो ये वीडियो अपने प्रियोजनू के साथ जरूर सेयर करें ताकि सभी लोग साबधानी बढ़ते साथ ही हमारे चैनल मिस्तर भरगब123 को सब्सक्राइब करें या फिर यूट्यूब पर मिस्तर भरगब123 सर्स करें याद रखे मिस्तर भरगब123 क्यूंकि आपके लिए हमने दोसों से भी ज़्यादा वीडियोज बना के रखे है जिनको साइध ही आपने कभी देखे होंगे जैसे कि अभी स्क्रीन पर कुछ वीडियोज दिख रहे हैं कृपिया इनको देखे या फिर हमारे चैनल में जाए और आपने अगर हमारे दूसरे वीडियोज को अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखे तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप करता हूँ तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नमस्कार